दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम ये सीखने वाले हैं कि जो हमारा dc motor होता है, इस motor को हम किस प्रकार से reverse डायरेक्शन और forward डायरेक्शन में रन कराएंगे। यहाँ पे इस motor को reverse forward डायरेक्शन में रन कराने के लिए हम यहाँ पे एक relay का इस्तेमाल करने वाले हैं और साथ ही साथ में यहाँ पे इस motor को चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे हम पुश बटन का इस्तेमाल करेंगे। एक पुश बटन हमारा forward के लिए होगा और दूसरा पुश बटन हमारा reverse के लिए होगा। इसके बाद यहाँ पे जो हमारा motor है, motor के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम एक battery का इस्तेमाल कर लेंगे। यहाँ पे हमारे पास में 12 वोल्ट का motor है, इसीलिए यहाँ पे हम 12 वोल्ट का एक battery इस्तेमाल कर रहे हैं। और यहाँ पे जो हम relay इस्तेमाल करेंगे ये भी 12 वोल्ट पे ऑपरेट होने वाला relay होगा। यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हो कि जो हम यहाँ पे relay इस्तेमाल कर रहे हैं ये 8 पिन relay है, जिसमें इस relay के कोयल का 2 टर्मिनल है और 2 कॉमन टर्मिनल, 2 एनसी और 2 एनओ टर्मिनल है। तो यहाँ पे जितने भी कंपोनेंट है, इन सभी कंपोनेंट का इस्तेमाल करते हुए हमें एक ऐसा circuit बनाना है जिसके द्वारा हम इस motor को reverse डायरेक्शन और forward डायरेक्शन में रन करा सकें। तो देखिए, यहाँ पे कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले आप क्या करिए, ये जो हमारा battery है, battery का जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है, इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके सीधे ही हमारा जो forward पुश बटन है, इस पुश बटन के साथ कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर मैंने पुश बटन का इस्तेमाल किया हूँ, आप चाहें तो कोई स्विच भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे जो हमारा reverse पुश बटन है, इसको भी हम यहाँ से इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा reverse पुश बटन है, इस पुश बटन का जो आउटपुट टर्मिनल है, इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो relay है, इस relay का जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है, यानी कि इस relay का जो कोयल है, उस कोयल का जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है, उसके साथ हम इसको कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद ये जो हमारा battery है, battery का जो नेगेटिव टर्मिनल होता है, वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके relay के कोयल के नेगेटिव टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे जो हमारा relay था, इसके कोयल को पावर सप्लाई मिल गया। अब इसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो हमारा forward पुश बटन है, इसका जो आउटपुट टर्मिनल है, इससे एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके एनओ टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर हमने इस एनओ के साथ कनेक्ट किए, तो यहाँ से ही एक और वायर को लूप करेंगे और इसको ले जाके एनसी कॉन्टेक्ट के साथ कनेक्ट कर देंगे। याद रखिएगा, यहाँ पे एक दूसरा कॉन्टैक्ट है और यहाँ पे दूसरा कॉन्टैक्ट है, तो इस कॉन्टैक्ट का जो एनओ था उसको ले जाके दूसरे कॉन्टैक्ट के एनसी के साथ में शॉर्ट कर दिए हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो ये वाला एनसी है, इस एनसी को हम इस एनओ के साथ शॉर्ट कर देंगे, यानी कि एक वायर के द्वारा लूप कर देंगे। यहाँ पर हमने इन दोनों को आपस में कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों।
अब यहाँ पे जो कॉमन टर्मिनल है इनका उपयोग हम motor को पावर सप्लाई देने के लिए करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस कॉमन टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके motor के किसी भी टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। इसी प्रकार से इस कॉमन टर्मिनल से एक और वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके इस motor के दूसरे वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हो, ये जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है और ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है इसको पॉजिटिव पावर सप्लाई यहाँ से मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे जो एनसी कॉन्टैक्ट है और जो एनओ कॉन्टैक्ट है इनको कहीं से भी पावर सप्लाई नहीं मिल रहा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक वायर को कनेक्ट करके इसको ले जाके हमारा जो नेगेटिव टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे, जिससे कि इन दोनों टर्मिनल पे नेगेटिव पावर सप्लाई आ जाए। आप यहाँ पे देख सकते हो इस टर्मिनल पे पॉजिटिव पावर सप्लाई है और इस पे नेगेटिव। इसी प्रकार से यहाँ पे नेगेटिव और यहाँ पे पॉजिटिव पावर सप्लाई है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद यहाँ पे हमें एक डायोड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये जो डायोड होगा इसका काम ये होगा कि ये जो हमारा पुश बटन है इसको प्रेस करने के बाद पावर सप्लाई को इस डायरेक्शन में फ्लो करवा दे और यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए इस एनओ कॉन्टैक्ट तक पावर सप्लाई पहुंच जाए। तो यहाँ पे जो हमारा डायोड है, इस डायोड का जो एनोड साइड होता है, ये एनोड साइड है, तो इस एनोड साइड को हम इनकमिंग पावर सप्लाई देंगे। इनकमिंग पावर सप्लाई देने के लिए यहाँ से हम एक बार को लूप करके इसको इनपुट पावर सप्लाई दे देते हैं। अब ये जो हमारा डायोड का कैथोड साइड है, इस साइड को हम इस वायर के साथ में कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा dc motor है, इस motor को एक relay के द्वारा reverse डायरेक्शन और forward डायरेक्शन में रन कराने के लिए circuit कंप्लीट हो गया। चलिए एक बार समझ लेते हैं किस प्रकार से हमारा ये circuit वर्क करेगा। तो देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले पावर सप्लाई को ऑन करते हैं। जब हम पावर सप्लाई को ऑन करेंगे तो आप देख सकते हो battery का जो पॉजिटिव पावर सप्लाई है वो यहाँ से फ्लो होते हुए इस टर्मिनल पे और इस टर्मिनल पे पहुंच गया। अब जो नेगेटिव पावर सप्लाई है वो यहाँ से इस नेगेटिव टर्मिनल पे, इस एनसी कॉन्टैक्ट पे और इस एनओ कॉन्टैक्ट पे पहुंच गया है। अभी यहाँ पे हमारा motor ऑफ कंडीशन में है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये जो हमारा forward पुश बटन है इसको प्रेस करते हैं। इसको प्रेस करते ही आप देख सकते हो पॉजिटिव पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इस एनओ कॉन्टैक्ट में और इस एनसी कॉन्टैक्ट में पहुंच गया। यहाँ पे आप एक चीज ध्यान दीजिएगा, ये जो हमारा relay है, यदि relay हमारा ऑफ कंडीशन में रहता है तो उस कंडीशन में ये जो हमारा एनसी कॉन्टैक्ट होता है वो इस कॉमन टर्मिनल के साथ कनेक्ट होता है। तो यहाँ का पावर सप्लाई इस कॉमन टर्मिनल पे आ जाता है और यहाँ से सीधे ही motor में पहुंच जाएगा। motor को यहाँ पे पॉजिटिव पावर सप्लाई मिल रहा है। अब ये जो हमारा battery है इसका नेगेटिव पावर सप्लाई आप देख सकते हो यहाँ पे पहुंच रहा है। अब एनसी कॉन्टैक्ट कॉमन के साथ कनेक्ट है तो यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए इस motor को नेगेटिव पावर सप्लाई भी मिल जाएगा, जिससे कि हमारा motor forward डायरेक्शन में रन करने लगेगा। ठीक है, अब यहाँ पे हम reverse पुश बटन को प्रेस करते हैं। जब हम reverse पुश बटन को प्रेस करेंगे तो होगा क्या, यहाँ पे जो पॉजिटिव पावर सप्लाई था वो यहाँ से आउटपुट होके निकलेगा। अब यहाँ से पावर सप्लाई दो जगह डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, एक तो डायोड से जा रहा है और एक पावर सप्लाई हमारे इस relay के कोयल में चला गया। यहाँ पे relay के कोयल में पावर सप्लाई चला गया तो हमारा relay इनर्जाइज हो जाएगा, ठीक है। और जब हमारा relay इनर्जाइज होता है तो जो हमारा कॉमन टर्मिनल है वो एनओ के साथ में कनेक्ट हो जाता है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देख सकते हो, ये जो हमारा पावर सप्लाई है वो इस डायोड से यहाँ से फ्लो होते हुए इस एनओ कॉन्टैक्ट में पहुंच जा रहा। अब ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो इस कॉमन टर्मिनल के साथ कनेक्ट है, तो यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए इस motor को मिल जाएगा। और ये वाला एनओ कॉन्टैक्ट इस कॉमन के साथ कनेक्ट है, तो यहाँ का पावर सप्लाई इस कॉमन टर्मिनल के जरिए हमारे motor में पहुंच जाएगा, जिससे कि motor का जो डायरेक्शन है वो चेंज हो जाता है। यहाँ पे जो हमारा dc motor होता है, इस motor का यदि हमें डायरेक्शन चेंज करना है तो हमें केवल एक चीज़ करना पड़ता है। यहाँ पे जो टर्मिनल है, इन टर्मिनल पे जो हम पावर सप्लाई दे रहे हैं उसको केवल चेंज करना है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो इस टर्मिनल पे नेगेटिव पावर सप्लाई मिल रहा है और इस पे पॉजिटिव पावर सप्लाई मिल रहा है, तो इस कंडीशन में जो डायरेक्शन होगा दूसरा होगा। लेकिन यदि हम यहाँ पे पावर सप्लाई को चेंज कर दें, यानी कि इस पे हम पॉजिटिव पावर सप्लाई दे दें और इस पे नेगेटिव पावर सप्लाई दे दें, तो यहाँ पे जो हमारा motor का डायरेक्शन होगा वो चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।